नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं haryana gk के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों हम जो है इसमें 2000 प्रश्नों का जो संग्रह है ये वीडियो जो कर रहे हैं, उसमें से जो आज हम महत्वपूर्ण 115 क्वेश्चनों को करेंगे जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए जो है महत्व महत्वपूर्ण रहेगी। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके द्वारा जो पहले भी किए गए हैं, लेकिन आप जो है प्रत्येक एग्जाम में इन, इन क्वेश्चनों को गलत करके आते हो। तो आज हम जो है इन्हीं क्वेश्चनों को करेंगे। और दोस्तों अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे आप जो ऊपर कोने में आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या जो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर अब तक की जितनी वीडियो इन सभी को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहेंगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? ऑप्शन है हमारे 1 नवंबर 1966, 30 जनवरी 1970, 20 जून 1965 या 2 अक्टूबर 1968 को। तो हरियाणा को जो पूर्ण राज्य का जो दर्जा है ये 1 नवंबर 1966 को मिला था। राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य का जो निर्माण है 1 नवंबर 1966 को किसकी अनुशंसा पर जाइए हुआ था? ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, सरदार हुकम सिंह या सरदार छोटू राम। राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन सी, सरदार हुकम सिंह। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की राजधानी। तो हरियाणा की जो राजधानी है इनमें से ये चंडीगढ़ है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का कुल क्षेत्रफल। तो हरियाणा का जो कुल क्षेत्रफल है ये रहेगा चौवालीस दो सौ बारह जो वर्ग किलोमीटर। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, देश के कुल भूमि क्षेत्रफल में हरियाणा का कितना हिस्सा है? तो देश का जो कुल भूमि है इसमें हरियाणा का जो इनमें से हिस्सा कितना रहेगा? एक पॉइंट तीन चार, टू पॉइंट पाँच, फाइव एट, थ्री पॉइंट टू फाइव या टू पॉइंट सेवन सिक्स। तो इसमें हरियाणा का जो हिस्सा है ये वन पॉइंट थ्री फोर है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है प्रीवियस जो HTET का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी जो है आया हुआ था। हरियाणा का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो ये है काला तितर। राइट आंसर है ऑप्शन सी।
और ये भी जो क्वेश्चन है HTET में आया हुआ था, हरियाणा का राजकीय वृक्ष कौन सा है? पीपल, अमरूद, शीशम या आम। तो ये राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, पीपल। और ये भी क्वेश्चन जो है HTET के एग्जाम में आया हुआ था। हरियाणा का राज्य पशु बारहसिंगा, कृष्ण मृग, कस्तूरी मृग या हंगुल। तो सी आंसर था ऑप्शन बी, कृष्ण मृग जो है हरियाणा का राज्य पशु है। अगला क्वेश्चन हमारा, हरियाणा दिवस प्रत्येक वर्ष कब जो है ये मनाया जाता है? तो हरियाणा दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष एक नवंबर को मनाया जाता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जो हरियाणा राज्य बना था, तो इसलिए एक नवंबर को जो है इसको मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन आएगा, इनमें से हरियाणा की राजभाषा उर्दू, गुजराती, हिंदी या हरियाणवी। हरियाणा की जो राजभाषा है इनमें से कौन सी रहेगी? ये रहेगी हिंदी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से हरियाणा की दूसरी राजकीय भाषा, पहली हिंदी है तो दूसरी जो राजकीय भाषा है ये इनमें से कौन सी रहेगी? हिंदी, पंजाबी, हरियाणवी या अंग्रेजी। ये रहेगी पंजाबी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के दक्षिण में स्थित है। हरियाणा के जो दक्षिण है इसमें कौन सा जो, अ, अ, जो ये राज्य है ये स्थित है? कौन सा जिला जो है इसमें आता है? गुजरात, पंजाब, उत्तर प्रदेश या राजस्थान। हरियाणा के जो दक्षिण है इसमें राजस्थान आता है। राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? ये भी जो है एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहेगा। कितने राज्यों को जो है हरियाणा की सीमा ये स्पर्श करती है? तीन, चार, पाँच, छः। तो कौन सा रहेगा राइट आंसर? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, हरियाणा की सीमा पांच राज्यों को स्पर्श करती है। अगला है, हरियाणा में कितने जो है जिले हैं? तो बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। हरियाणा में कितने जो जिले हैं? तो हरियाणा में बाईस जिले हैं। अगला क्वेश्चन है, सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह को हरियाणा सरकार ने आधिकारिक तौर पर किस जिले को अपना बाईसवां जिला जो है बनाया था? रोहतक, पंचकुला, चरखी दादरी या गुरुग्राम। तो ये बना था चरखी दादरी, सबसे लास्ट में चरखी दादरी जो है बाईसवां जिला बना था। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के गठन के समय यहाँ कितने जिले थे? जब हरियाणा का जो गठन हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तो उस समय जो है यहाँ पर कितने जिले थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। सात, दस, नौ या आठ। तो उस समय जो है सात जिले थे। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के मध्य में स्थित हृदय हरियाणा के नाम से किसे जाना जाता है? जींद, रोहतक, सोनीपत या करनाल। हृदय हरियाणा तो ये जो है किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है जींद को। जयंती देवी के नाम पर जो है इसका नाम जींद पड़ा।
नेक्स्ट रहेगा हमारा बुनकरों का शहर, इसके रूप में हरियाणा का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? अंबाला, पानीपत, करनाल या यमुनानगर। तो इसमें जो पानीपत है ये प्रसिद्ध रहेगा, बुनकरों का शहर, तेल रिफाइनरी, तो ये यहाँ पर जो है बहुत प्रसिद्ध हैं। अगला है इनमें से कौन सा अति प्राचीन नगर नहीं है? तो इसमें से जो प्राचीन अर्थात जो पुराना है इनमें से कौन सा नहीं है? ऑप्शन है रोहतक, पंचकुला, सोनीपत या अग्रोहा। तो इसमें से कौन सा नहीं है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, पंचकुला जो है ये प्राचीन नगर नहीं है। नेक्स्ट रहेगा हमारा हरियाणा के इन सभी जिलों की सीमाएं उत्तर प्रदेश राज्य से लगती है सिवाय एक को छोड़कर। तो कौन सा है जिसकी जो सीमा है ये उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है? पंचकुला, यमुना, पंचकुला, यमुनानगर, करनाल या पानीपत। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, इसकी जो सीमा है ये उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा आकाशवाणी रोहतक की स्थापना कब हुई थी? आठ मार्च उन्नीस सौ बहत्तर, आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ या एक नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर। आकाशवाणी रोहतक इसकी जो स्थापना है ये हुई थी आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को। अगला क्वेश्चन आएगा हरियाणा में पहला आकाशवाणी केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? रोहतक, कुरुक्षेत्र, हिसार या गुड़गांव। यह था रोहतक में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है राज्य में रेडियो स्टेशन कहाँ कहाँ पर स्थित हैं? रोहतक, हिसार, कुरुक्षेत्र या इन सभी में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, रोहतक, हिसार और कुरुक्षेत्र जो है इन सभी में रेडियो स्टेशन स्थित हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय किस नगर में स्थापित हुआ है? ये जो सौर ऊर्जा मुख्यालय है इस समय कहाँ पर स्थापित हुआ है? गुड़गांव, पानीपत, करनाल या फरीदाबाद। तो ये हुआ है गुड़गांव में, जिसे अब जा गुरुग्राम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा का सबसे अधिक गर्म शहर। तो हरियाणा का सबसे जो गर्म शहर के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन है हमारा हिसार, अंबाला, भिवानी या रोहतक। यह रहेगा हिसार, गुजरी महल, स्टील सिटी, भैंस अनुसंधान केंद्र। तो ये सभी जो है हिसार में है और सभी जो है प्रसिद्ध हैं। अगला है हरियाणा के कितने प्रतिशत भूभाग में वन क्षेत्र हैं? 2.5, 3.595 या 8.5। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। हरियाणा के कितने प्रतिशत भूभाग में वन है? तो 3.59 जो प्रतिशत है इसमें वन है।
हमारा अगला क्वेश्चन आएगा, हरियाणा के किस जिले में सबसे कम वन आवरण है, अर्थात सबसे कम जो है वन जो है ये कहाँ पर है? ऑप्शन हमारे फतेहाबाद, फरीदाबाद, पलवल या भिवानी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, फतेहाबाद जो है इसमें सबसे कम जंगल है, वन है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की काशी किसे कहा जाता है? भिवानी, सोनीपत, पानीपत या रेवाड़ी। किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है भिवानी को। भिवानी को हरियाणा की काशी के नाम से जाना जाता है। बॉक्सिंग क्लब के नाम से इसको जाना जाता है। हरियाणा जो विद्यालय शिक्षा बोर्ड है ये भी भिवानी में ही स्थित है। नेक्स्ट रहेगा छोटी काशी। वेरी वेरी जो है ये दोनों जो है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इसमें जो छोटी काशी है ये इनमें से कौन सा कहलाता है? कैथल, गुरुग्राम, हिसार या रोहतक। तो छोटी काशी के रूप में किसे जाना जाता है? तो कैथल को जो है छोटी काशी के रूप में जाना जाता है। अगला रहेगा हमारा कुरुक्षेत्र का प्राचीन नाम। ये भी जो है इंपॉर्टेंट रहेगा। कुरुक्षेत्र का प्राचीन नाम क्या था? नर, नागराष्ट्र, थानेसर, युगंधर या रोहितसा। तो प्राचीन नाम जो है यहाँ पर ये पूछा गया है, तो ये था थानेसर। और जो राजा थे हर्षवर्धन, उनकी जो है राजधानी था, यहाँ के जो शासक थे। नेक्स्ट रहेगा जींद जिले की सीमा कितने अन्य जिलों से लगती है? पाँच, छः, सात या आठ। तो ये जो जींद जो है इसकी जो सीमा है ये सात जिलों से लगती है। नेक्स्ट रहेगा central institute for research on buffalo C I R B, ये कहाँ पर है? रोहतक, करनाल, हिसार या इनमें से कोई नहीं। तो ये हिसार में स्थित है। नेक्स्ट रहेगा हमारा राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र। ये जो मस्तिष्क जो अनुसंधान केंद्र है ये इनमें से कहाँ पर स्थित है? धारूहेड़ा, रेवाड़ी, मानेसर, गुरुग्राम, नारनौल, महेंद्रगढ़ या बहादुरगढ़ झज्जर में मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र ये है मानेसर गुड़गांव में। मारुति उद्योग के लिए इसको जाना जाता है। और रेवाड़ी में जो मोटरसाइकिल है इसकी जो है फैक्ट्री है। महेंद्रगढ़ खनिजों के मामले में प्रथम है। नेक्स्ट रहेगा हमारा राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? आनंद, लुधियाना, करनाल या हिसार। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान तो ये रहेगा करनाल में। एनडीआरआई जो है करनाल में है।
अगला है हमारा हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन। ये जो हिल्स क्षेत्र कौन सा है इनमें से? फरीदाबाद, हिसार, पंचकुला या इनमें से कोई नहीं। ये रहेगा पंचकुला। ये जो मोरनी की जो पहाड़ियाँ हैं ये जो है इस क्षेत्र में आती हैं। अगला रहेगा हमारा हरियाणा में किस स्थान पर भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था? यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, सिरसा या पानीपत में? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, कुरुक्षेत्र में। नेक्स्ट है, इनमें से किस संघ शासित जगह का हरियाणा राज्य से संबंध है? अंडमान और निकोबार, दमन दीव, चंडीगढ़ या नई दिल्ली? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, चंडीगढ़। ये जो संघ शासित जगह है इसका हरियाणा राज्य से संबंध है तो ये चंडीगढ़ है। अगला है, हरियाणा कितनी तरफ से दिल्ली से घिरा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। दो, एक, तीन या चार। कितनी तरफ से जो है हरियाणा दिल्ली से घिरा हुआ है? ये है तीन तरफ से। अगला क्वेश्चन है, गुड़गांव का नया नाम। ये जो गुड़गांव है इसका जो नया नाम क्या है? ये रहेगा गुरुग्राम। अगला क्वेश्चन है, गुरु द्रोणाचार्य के नाम से किस शहर का नाम जुड़ा हुआ है? अंबाला, गुड़गांव, कुरुक्षेत्र या सोनीपत? गुरु द्रोणाचार्य, तो इसका संबंध जो है गुड़गांव से है। नेक्स्ट रहेगा, डॉक्टर जसवीर सिंह ने अपनी किस पुस्तक में हरियाणा को मुख्य रूप से आठ भागों में बांटा है? Green Haryana, climate of Haryana and agriculture geography of Haryana या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर रहेगा option C, an agriculture geography of Haryana के रूप में जो आठ भागों में बांटा गया है। किसके द्वारा? डॉक्टर जसवीर सिंह के द्वारा। नेक्स्ट रहेगा हमारा हरियाणा के किस शहर ने स्वच्छता सर्वेक्षण 2017 में सबसे स्वच्छ शहरों के बीच या सर्वोच्च स्थान को प्राप्त किया है? ऑप्शन है हमारे पंचकुला, सोनीपत, फरीदाबाद या करनाल। सही आंसर है ऑप्शन डी। ये जो करनाल जो है इसने स्वच्छता सर्वेक्षण 2017 में सबसे जो स्वच्छ शहर है इसके रूप इसमें जो है सबसे ऊपर जो स्थान को प्राप्त किया है। नेक्स्ट रहेगा हमारा सोहना कार रैली, ये कहाँ की रैली है? छोटी कार, कारवां, पुरानी कार या mini truck. Sohna car rally ये क्या है? तो सी आंसर रहेगा ऑप्शन सी, पुरानी कार की एक रैली है।
नेक्स्ट रहेगा, राज्य के किस नगर में चिकित्सा के लिए विदेशी लोग अधिक मात्रा में आते हैं? रोहतक, करनाल, गुड़गांव या फरीदाबाद? सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, गुड़गांव जो राज्य है इसमें चिकित्सा के लिए विदेशी लोग भी अधिक मात्रा में आते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा, ऐतिहासिक जो चौबीस चबूतरा है ये कौन से स्थान पर है? महम, सफीदो, कलानौर या खरखोदा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, महम में जो है चौबीस चबूतरा स्थान है। नेक्स्ट रहेगा, हरियाणा में इनमें से कौन सा सबसे कम आबादी वाला जिला है? दोस्तों अगर आपने ये जो आबादी जनसंख्या से संबंधित जो हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे भी आप जाओ पर कोने में आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। वहाँ पर जो है अब, जो जनसंख्या से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये सभी जो हमारे द्वारा कराए गए हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। तो यहाँ पर जो है सबसे कम आबादी वाला जिला जो है पूछा गया है, तो ये रहेगा पंचकुला, सबसे कम पंचकुला। नेक्स्ट रहेगा हमारा, हरियाणा का कौन सा जिला देश में धान का कटोरे के रूप में जाना जाता है? सोनीपत, यमुनानगर, करनाल या कैथल? तो धान का कटोरे के रूप में किसे जा, जाना जाता है? तो करनाल को धान के कटोरे के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा में दूसरा सबसे बड़ा शहर जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से जो है सबसे बड़ा शहर यहाँ पर पूछा गया है, गुरुग्राम, फरीदाबाद, अंबाला या हिसार। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, गुड़गांव जो है ये सबसे बड़ा जो शहर है जनसंख्या के मामले में। अगला है, भारतीय सेना के पश्चिमी कमान का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर है? हिसार, चंडी मंदिर, पानीपत या अंबाला? तो यहाँ पर पश्चिमी कमान का जो मुख्यालय है ये पूछा गया है, ये रहेगा चंडी मंदिर। और चंडी मंदिर कहाँ है? ये चंडीगढ़ में है और चंडी मंदिर के नाम से ही जो है चंडीगढ़ का जो नाम है ये पड़ा है। नेक्स्ट रहेगा, सबसे अधिक सैनिक व अधिकारी रेवाड़ी जिले के किस कस्बे से हैं? बावल से है, धारूहेड़ा, नाहड़ या कोसली? तो सबसे अधिक सैनिक और अधिकारी ये रेवाड़ी के कहाँ से हैं? ये हैं कोसली से। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, इसमें जो है हमें जो है मिलान करना है। जींद, पंचकुला, अंबाला, महेंद्रगढ़, कैथल या भिवानी। नीचे हरियाणा के कुछ जिले दिए गए हैं, तो इनको उत्तर से दक्षिण उनकी स्थिति के अनुसार जो है हमें सही क्रम में लगाना है। तो उत्तर से दक्षिण की ओर जो है इनका जो क्रम है ये रहेगा। सबसे पहले नंबर तीन पंचकुला, उसके बाद अंबाला, और उसके बाद कैथल, जींद, भिवानी और महेंद्रगढ़। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा के जिलों के क्षेत्रफल के अनुसार सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पर क्षेत्रफल के अनुसार जो है इनका जो सही चयन इनमें से कौन सा रहेगा, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए झज्जर, जींद और हिसार। तो ये जो है क्षेत्रफल के अनुसार जो है यहाँ पर पूछा गया है। अगला है पारंपरिक धातुकर्म विशेषकर कांस्य के बर्तनों के लिए इनमें से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? हिसार, सोनीपत, रेवाड़ी या पलवल। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी रेवाड़ी को जो है पित्तल नगरी के लिए भी जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा का औद्योगिक नगर। तो इसमें जो औद्योगिक नगर है ये किसे कहा जाता है? हिसार, सोनीपत, फरीदाबाद या पलवल। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी फरीदाबाद को औद्योगिक नगर कहा जाता है, कृषि उपकरणों के लिए जाना जाता है, तो इसलिए जो है इसे औद्योगिक नगर कहा जाता है। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा जो संवाद पत्रिका है इसका संबंध इनमें से किस विभाग से है? कृषि, लोक संपर्क, उद्योग या साहित्य अकादमी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। तो संवाद पत्रिका का जो संबंध है ये साहित्य अकादमी से रहेगा। और दोस्तों ये जो लेखक और उनकी जो साहित्य है इससे संबंधित वीडियो भी अगर आपने जो नहीं देखी है तो उसे भी आप हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। जितने भी लेखक और इनके जो लिखे गए जो साहित्य है इससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो हमारे द्वारा वहाँ पर कराए गए हैं। और दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट में रहेगा हमारा हरियाणा में हरिभूमि समाचार पत्र किस नगर से निकलता है? फतेहाबाद, पानीपत, हिसार या रोहतक। तो कहाँ से जो है ये निकलता है? ये निकलता है रोहतक से। राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट है देश का कौन सा राज्य दूध और दही की भूमि के रूप में प्रसिद्ध है? पंजाब, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश या हरियाणा। तो सही आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन डी हरियाणा को जो है दूध और दही के लिए जाना जा जाना जाता है। अगला क्वेश्चन रहेगा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में इनमें से कौन सा जो नगर है ये शामिल नहीं है? तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में इनमें से कौन सा नहीं आता है? सोनीपत, गुड़गांव, हिसार या फरीदाबाद। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी हिसार। और दोस्तों यह जो क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस जो ये क्लर्क का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी जाए क्वेश्चन पूछा गया था और ये भी पूछा गया था कि स्टील सिटी के रूप में किसे जाना जाता है, तो इसी को जो है स्टील सिटी के रूप में जाना जाता है। गुजरी महल के रूप में इसको जाना जाता है। हिसार से संबंधित जो है एक क्वेश्चन एग्जाम एग्जाम में जो जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट रहेगा मृत बांड के लिए इनमें से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? रोहतक, हिसार, भिवानी या पानीपत। तो मृत बांड के लिए जो है रोहतक को जाना जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, राज्य में खगोल विज्ञान को लोकप्रिय बनाने एवं इसकी जानकारी बढ़ाने हेतु किस स्थान पर अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला की याद में जहाँ तारामंडल की स्थापना की गई है? पानीपत, सोनीपत, कुरुक्षेत्र या रेवाड़ी। ये की गई है कुरुक्षेत्र में। कल्पना चावला तारामंडल जो है ये कुरुक्षेत्र में है। अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा के किस जिले को सरस्वती नगर के नाम में नाम से जाना जाता है? रोहतक, पंचकुला, सिरसा या भिवानी। सरस्वती नगर ये जाना जाता है सिरसा को। यहाँ पर स और र, स और र, तो इस तरीके से जो आप इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट रहेगा, किसे सिटी ऑफ वार हीरोज कहा जाता है? शहीदों का शहर के रूप में किसे जाना जाता है? भिवानी, रोहतक, हिसार या Panchkula. City of war heroes तो ये जाना जाता है भिवानी को। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, जयंती देवी नगर को किस नाम से जाना जाता है? पलवल, भिवानी, रोहतक या जींद। जयंती देवी के नाम से किसका जो नाम पड़ा था? तो ये पड़ा था जींद का। हृदय ऑफ हरियाणा के नाम से भी इसे जाना जाता है। अगला है, वैज्ञानिक उपकरणों के लिए किसे जाना जाता है? हिसार, भिवानी, अंबाला या रोहतक। अंबाला को मिक्सी सिटी और वैज्ञानिक उपकरणों के लिए भी जाना जाता है और प्रीवियस जो एग्जाम होता है क्लर्क का, उसमें भी जाइए पूछा गया था। नेक्स्ट रहेगा, हरियाणा की साइबर सिटी इसके रूप में किसे जाना जाता है? हिसार, अंबाला, गुड़गांव या रोहतक। तो साइबर सिटी के रूप में जो है गुड़गांव को जाना जाता है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। अगला है, मेडी सिटी। मेडी सिटी किसे कहा जाता है? हिसार, अंबाला, गुड़गांव या रोहतक। तो मेडी सिटी के रूप में जाना जाता है गुड़गांव को। राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कॉटन सिटी। कॉटन सिटी इनमें से किसे कहा जाता है? हिसार, पलवल, गुरुग्राम या रोहतक। तो ये कहा जाता है, राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, पलवल को जो है कॉटन सिटी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा शहीदों की नगरी। हिसार, झज्जर, गुड़गांव या रोहतक। शहीदों की नगरी के रूप में किसे जाना जाता है? तो झज्जर को जो है शहीदों की नगरी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा धर्मनगरी। धर्मनगरी किसे कहा जाता है? हिसार, झज्जर, गुरुग्राम या कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र को जो है धर्मनगरी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा कर्ण नगरी। हिसार, करनाल, गुड़गांव या कुरुक्षेत्र। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी करनाल।
नेक्स्ट है संतों का नगर। ये जो संतों की नगरी है इसके रूप में किसे जाना जाता है? सिरसा, करनाल, गुड़गांव या कुरुक्षेत्र। तो सिरसा को जो है संतों की नगरी के रूप में जाना जाता है, सरस्वती नगरी के रूप में इसे जाना जाता है। सबसे अधिक गेहूं सिरसा में होती है। चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी सिरसा में है। अगला है कपिल स्थल नगरी के रूप में किसे जाना जाता है? सिरसा, कैथल, गुड़गांव या कुरुक्षेत्र। तो कैथल को जो है कपिल स्थल के रूप में जाना जाता है और इनके नाम से जो है कैथल नगर ये पड़ा है। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा बीरबल नगरी किसे कहा जाता है? सिरसा, कैथल, गुड़गांव या नारनौल। ये कहा जाता है नारनौल को बीरबल नगरी। नेक्स्ट रहेगा गुलाबी नगरी, सिरसा, कैथल, फतेहाबाद या नारनौल। तो यहाँ पर गुलाबी नगरी इनमें से किसे कहा जाता है? फतेहाबाद को जो है गुलाबी नगरी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन रहेगा महाभारतकालीन जो स्वर्णप्रस्थ है ये इनमें से कौन सी नगरी है? सिरसा, कैथल, सोनीपत या नारनौल। ये रहेगी सोनीपत को जो है स्वर्णप्रस्थ के रूप में जा, जाना जाता है। और यहाँ पर इस प्रकार भी याद रख सकते हैं, यहाँ ये स है, यहाँ स है, तो सोनी और स्वर्ण। नेक्स्ट रहेगा पीतल नगरी। पीतल नगरी के रूप में किसे जाना जाता है? सिरसा, रेवाड़ी, सोनीपत या नारनौल। तो पीतल नगरी जो है ये रेवाड़ी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन रहेगा हरियाणा के किस जिले में जो है मिलेनियम सिटी के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा जिला है जिसे मिलेनियम सिटी के रूप में जाना जाता है? हिसार, रोहतक, गुड़गांव या फरीदाबाद। ये रहेगा गुड़गांव। गुरुग्राम को जो है मिलेनियम सिटी के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है भारत सरकार जो हरियाणा के किस स्थान पर A W I M S two की स्थापना कर रही है? मानेसर, सोहना, बादशाह या जसोर खेड़ी में। तो ये कर रही है बादशाह में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट आएगा हमारा इसमें जो है अपने मिलान करना है। राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान, भारतीय कॉरपोरेट, राज्य फिल्म एवं टेलीविजन। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन डी रहेगा, चार तीन एक दो।
तो इसमें चार तीन एक दो। राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान कुंडली। उसके बाद है भारतीय कॉरपोरेट मामले आईएमटी मानेसर, राज्य फिल्म टेलीविज़न रोहतक और केंद्रीय प्लास्टिक अभियांत्रिकी तकनीकी मुरथल। राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट आएगा हमारा हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का जो युद्ध स्मारक स्थल है ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? ऑप्शन है गुड़गांव, रोहतक, फरीदाबाद या अंबाला। राइट आंसर है ऑप्शन डी अंबाला। अगला क्वेश्चन है हरियाणा राज्य के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो फैसिलिटेशन केंद्र स्थापित किया जाएगा? रोहतक, फरीदाबाद, गुड़गांव या पानीपत में? यह किया जाएगा पानीपत में। राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट आएगा हमारा हरियाणा राज्य के कितने गांव में जो नंदीशाला व जो गौशाला बनाने का प्रस्ताव तैयार किया गया है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी पैंसठ सौ गांव में। नेक्स्ट आएगा हरियाणा का पहला सीएनडी वेस्ट प्लांट कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो ये स्थापित किया जा रहा है गुड़गांव में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट आएगा एपरेट्स सिटी के रूप में किसे जाना जाता है? यमुनानगर, पानीपत, रोहतक या गुड़गांव? ये जाना जाता है यमुनानगर को। अगला क्वेश्चन है Rajiv Gandhi thermal power plant RGTPP ये कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र, भिवानी, सोनीपत या हिसार? ये है हिसार में Rajiv Gandhi thermal power project. Next आएगा हरियाणा में पर्यावरण प्रशिक्षण संस्थान ये कहाँ पर स्थापित है? गुड़गांव, हिसार, रोहतक या पानीपत? तो ये रहेगा गुड़गांव में। पर्यावरण प्रशिक्षण संस्थान गुड़गांव में है। अगला क्वेश्चन है हरियाणा के अंतर्गत भारत का जो पांचवा ओपन डिफेक्शन फ्री ओडीएफ राज्य है, तो ये जो ओडीएफ जो है इनमें से ये कौन सा है? स्वच्छ भारत मिशन को कहा जाता है, जन कल्याण योजना, गृह कल्याण या वन बंधु कल्याण योजना को। तो इसमें से जो स्वच्छ भारत जो मिशन है इसे ओडीएफ के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट आएगा हरियाणा में फूड पार्क कितने हैं? तो यहाँ पर फूड पार्क क्या कितने हैं? तीन, चार, पाँच या दो। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी चार। हरियाणा में फूड पार्क कितने हैं? तो चार जो हरियाणा में फूड पार्क है। अगला क्वेश्चन है ऐतिहासिक काल में हरियाणा इनमें से किस नदी के तट पर स्थित था? सरस्वती, यमुना, गंगा या गोदावरी? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए सरस्वती।
नेक्स्ट रहेगा स्वच्छ भारत अभियान में महिलाओं की भूमिका पर प्रकाश डालने के लिए हरियाणा में इनमें से किसकी शुरुआत की गई थी? किसकी शुरुआत हुई थी? यह हुई थी स्वच्छ शक्ति सप्ताह की। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी से पहले यमुना नगर का जो ये लकड़ी का जो बाजार है किस नाम से प्रसिद्ध था? गरीबपुर मंडी, बादलपुर, अब्दुल्लापुर या नवाब मंडी? तो ये प्रसिद्ध थी अब्दुल्लापुर मंडी के रूप में। राइट आंसर है ऑप्शन सी। और वर्तमान में जो टिम्बर मार्केट है ये जो है बड़ी जो है टिम्बर मार्केट के रूप में इसको जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा में किस जिले में मुख्य रूप में उर्दू बोली जाती है? तो कहाँ पर जाए उर्दू बोली जाती है? पंचकुला, करनाल, गुड़गांव या कुरुक्षेत्र? राइट आंसर है ऑप्शन सी। हरियाणा में जो गुड़गांव है इस जिले में मुख्य रूप से उर्दू बोली जाती है। नेक्स्ट रहेगा हरियाणा का नाम हरना रखा था। तो हरियाणा का नाम जो है हरियाणा, ये इनमें से किन के द्वारा रखा गया था? महाराज कृष्ण, महाराज वैद, महाराज वर्धन या महाराज चांद के द्वारा। तो हरियाणा नाम जो है ये महाराज कृष्ण के द्वारा रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में हरियाणा में पहली बार दैनिक हरिभूमि प्रकाशित हुई थी? उन्नीस सौ पचानवे, सतानवे, अठानवे या उन्नीस सौ छियानवे में? ये हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, वन संतौर वन में एक हाथी पुनर्वास एवं अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? पानीपत, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र या अंबाला? तो ये रहेगा यमुनानगर में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार के द्वारा किसके समीप स्थित काला अम्ब काला अम्ब स्थान को युद्ध नामक स्मारक के रूप में विकसित किया जा रहा है? सोनीपत, कुरुक्षेत्र, पानीपत या करनाल को? सही आंसर है ऑप्शन सी। तो काला अम्ब कहाँ है? ये पानीपत में है। नेक्स्ट आएगा, लेडी होली हॉस्पिटल की स्थापना किसने की थी? दीनदयाल, चौधरी छोटूराम, पंडित नेकीराम या इनमें से कोई नहीं? तो ये थे चौधरी छज्जूराम। नेक्स्ट है, हरियाणवी भाषा को किस मुख्य बोली का ही रूप माना जाता है? पंजाबी, कोरवी, उर्दू या हिंदी? तो किसका रूप माना जाता है? ये माना जाता है कोरवी का। राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, कोरवी मूलतः किस मुख्य बोली का प्रारूप माना जाता है? खड़ी, अवधी, मैथिली या मथुरा? यह माना जाता है खड़ी बोली का।
दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक और सब्सक्राइब करना से हमें कुछ नहीं मिलता, सिर्फ एक मोटिवेशन मिलता है, इसलिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। नेक्स्ट में है नारनौल का प्राचीन नाम। तो ये जो नारनौल है इसे पुराने समय में किस नाम से जाना जाता था? नंदीग्राम, नारनौल, नागल या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, नंदीग्राम के रूप में जो इसको जाना जाता था। अगला है हरियाणा का अर्थ हरियाली, श्री कृष्ण की जन्मभूमि, भगवान का आंगन या दूध दही का खाना। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए हरियाली। नेक्स्ट है हरियाणा राज्य में जो साइंस सिटी के रूप में इनमें से किसे जाना जाता है? हिसार, मुरथल, ऐलनाबाद या होडल। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, तो साइंस सिटी के रूप में जो है मुरथल को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है हरियाणा परिवहन विभाग में रेवाड़ी जिले के गांव जयसिंहपुरा खेड़ा में चालक एवं तकनीक प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया गया है? तो ये जो है कंपनी इनमें से कौन सी है? ये है महिंद्रा। नेक्स्ट है हरियाणा के Indo Dutch centre agro business केंद्र तथा पुष्प मंडल की स्थापना करने के लिए किस देश से सहयोग लिया जाएगा? आयरलैंड, नीदरलैंड, इंग्लैंड या जापान। ये जो सहयोग है ये नीदरलैंड से लिया जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है ग्लोबल स्किल पार्क जो कि सिंगापुर के मॉडल के अनुसार तैयार किया जाएगा, यह जहाँ कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? मानेसर, रेवाड़ी, धारूहेड़ा या बिलासपुर में? ये होगा मानेसर में। हमारा अगला क्वेश्चन है हरियाणा के किस शहर को क्लीन और ग्रीन सिटी के रूप में जाना जाता है? रोहतक, थानेसर, अम्बाला या सोनीपत। ये राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसे जो है, अ, क्लीन और ग्रीन सिटी के रूप में जाना जाता है। देश का पहला वाईफाई हॉटस्पॉट गांव, तो ये कौन सा है एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहेगा। तो ये पहला वाईफाई जो है हॉटस्पॉट गांव है, तो इनमें से कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन सी गुमथला गढ़ू कुरुक्षेत्र। अगला क्वेश्चन है स्मार्ट ग्रिड प्रोजेक्ट कौन से जिले में शुरू किया गया है? कुरुक्षेत्र, सोनीपत, थानेसर या गुरुग्राम। राइट आंसर है ऑप्शन डी गुड़गांव। अगला क्वेश्चन है मेवात में किस गांव का नाम डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर रखा गया है? वेरी वेरी ये भी इंपॉर्टेंट है। अकबरपुर, मरोड़ा, सिरोही या निजामपुर। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी मरोड़ा जो गांव है इसका नाम डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर रखा गया है।
और हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है, हरियाणा में नई मेट्रो परियोजना कौन सी होगी? ये नई जो मेट्रो परियोजना इनमें से कौन सी होगी? ये होगी दिल्ली नरेला से सोनीपत कुंडी। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के जो है haryana gk के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।